आजमगर जिले के अरोला थाना चेत्रे के गोपाल गंज बाजार इस्तित एक मिठाई कारोबारी पर प्रदानी चुनाव की रंजिश को लेकर फाइरिंग की गई एक बाइक सवार तीन बदमाशों ने घटना को अंजाम दिया समोसा चानने वाले कड़ाए को सीने पर लगा कर मिठाई कारोबारी ने अपनी जान बचाई पैर में गोली लगने से वह घायर गए उसे जिलास पताल से वारणसी ट्रॉमा सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया गए गटना की सूचना पर पुलिस मार्क में में हरकाम पमच गया गए कुछी देर में कई थानों की फोर्स मौके पर पहुँच गई और ओला थाना छेतर के भेदोरा गाउं निवासी 38 वर्षे शिव आसरे यादव गोपाल गंज बाजार में सचन स्वीट हाउस नाम से मिठाई की दुकान चलाता गए वैपूर्व में गाउं के प्रधानी का चुनाव भी लड़ चुका गए और इस बार भी चुनाव की तैयारी कर रहा था इसी दौरान एक बाइक सवार तीन बदमाश मोचे और शिवासरे को लक्ष कर फारिंग शुरू कर दी पहली गोली चलते ही शिवासरे सतर को गया और पास रखी समोसा चाने की कड़ाई को उठा कर अपने सीने पर लगा लिया बदमाशों ने तीन से चार राउंड फारिंग किये जिससे उसके पैर में गोली लगी देखिए शौरे नियूज इंडिया की है रिपोर्ट पहले आथ को बीडिग हो जाना हो रही है थी कंपर से शौरे पेशेंट इस्टेफल है उसके थोड़ा से कम अपार्टमेंट शिंड़ों अपकर कंप्लेक्स टाहरा हो अगरे से अपने को यह से इस पर बोली कहां लगी किस पर उसके राइट थाई में लगी है अच्छा आप तर जो गटनाई कौन लग थे क्या कर नहीं है अग्यान लोग आए और हमारी दुकान पर बैच्छे थे वह आए जूत कर गोली वारे और उसके बाद बोले साली तुम परधानी इंड़रे और भासरी वाले दिये और उसके बाद साज में फिर हम अंदर भाग गाई उसके पृस्ती थी हम लोग उसके बाहर से आग अगे तो हुर लोग गारी पर बैटकर पीचार हमारे उसके बाद जाए लूग खायर ले हैंए इसके बाद रूब देखे घुईों मई पैर से बुलर घुम वाह रा घार थे तो हमने लोग सब्ल hot情 थे कौन कॉन लुक तो मतलब परधानी चुनाओं लेके जी वो बोले हैं तो कहां गुल लगी आपको कहां किसे हैं तो यहां पायर में लगी है जे आपनोज इंडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को टेस्ट करें लेटेस्ट नीज अब बेटे